Hello dear friends, in this video lecture I am going to discuss with you a figure of speech, a term onomatopoeia. जी हाँ, इस वीडियो में हम बात करेंगे एक ऐसे फिगर ऑफ स्पीच के बारे में, एक लिटरेरी टर्म के बारे में जिसका नाम है ओनोमेटोपिया, अर्थानुकरण। तो मैं सिंपल शब्दों में आपको बता दूं, क्योंकि सुनने में ये टर्म काफ़ी कॉम्प्लिकेटेड, काफ़ी डिफ़िकल्ट लगेगी, और अगर हमें इसका जो तोड़ है, अगर हमारे पास इसका तोड़ होगा तो हम इसको आसानी से बिल्कुल इजी वे में और जल्दी समझ सकते हैं within the short of time. तो मैं आइए इस लिटरेरी टर्म के ढोल के पोल खोलते हैं। जो ओनोमेटोपिया है, अ फिगर ऑफ स्पीच, एक फिगर ऑफ स्पीच है। इसका मतलब होता है कि कोई ऐसी साउंड जिसको हम जिस तरह सुनते हैं उसी तरह लिखते हैं। बिल्कुल इतनी सी लाइन पे इसने सारा कुछ एक्सप्लेन कर दिया है कि कोई ऐसी चीज़ जिसको हम जिस हिसाब से सुनते हैं, जैसे साउंड को कैप्चर करते हैं, जैसे साउंड को हम रिसीव करते हैं, उसी तरह आगे प्रेजेंट करते हैं। साउंड, यहाँ पे दो चीज़ें हैं, साउंड और सेंस। साउंड रिफ्लेक्ट सेंस। तो इसको थोड़ा आगे मैंने एक्सप्लेन किया है और इसको थोड़ा आगे एक्सप्लेन करते हैं इस चीज़ को डिटेल में। Onomatopoeia, formation of a word by imitating the natural sound. It is a combination of words in which the sound gives the impression of echoing sense. Absolutely right. In which the sound gives the impression of echoing the sense. जिसमें जो हमारी जो साउंड होती है वो क्या रिफ्लेक्ट करती है, क्या इम्प्रेशन देती है सेंस का, इकोइंग सेंस। आगे बढ़ते हैं थोड़ा। Onomatopoeia is a figure of speech is often found in poetry, sometimes in prose. हाँ जी, दूसरी बात यह है कि कोई जो ओनोमेटोपिया है, जो ये टर्म है, जो ये फिगर ऑफ स्पीच है, ये कोई राइम की तरह से चीज़ नहीं है जो भाई पोएम में ही यूज होगी। बिल्कुल कोई ऐसी चीज़ नहीं है जो कि किसी सेपरेट चीज़ में सिर्फ यूज होगी, जैसे राइम हो गई और मीटर हो गया। ये बोल रहा है कि जो ओनोमेटोपिया है वो प्रोज में भी यूज हो सकती है और पोएट्री में भी यूज हो सकती है। Use in prose as well as poetry. It is combination between verbal and non verbal.
तो जो इसमें कॉम्बिनेशन क्या है, ये कॉम्बिनेशन कैसा है, ये इसमें कॉम्बिनेशन है, it is combination between verbal and non verbal sound. जो हमारे पास दो प्रकार की साउंड होती है, वर्बल और नॉन वर्बल, उसका कॉम्बिनेशन है। तो यहाँ पे मैंने थोड़ा डायग्राम किया है आगे। साउंड रिफ्लेक्ट सेंस, साउंड क्या करेगी, रिफ्लेक्ट करेगी सेंस को, ठीक है। तो आगे मैंने इसके कुछ टिप्स दिए हैं, कुछ पॉइंट में इसके बारे में कुछ एक्सप्लेन किया है। ये है derive from Greek language name making. Greek से आया है वर्ड जिसका मतलब होता है किसी नेम को बनाना, name making. A figure of speech imitate sound. मैं पहले बता चुका हूँ कि क्या करता है, साउंड को इमिटेट करता है। जैसे ही कोई हम साउंड सुनते हैं उसको उसी तरह लिखते भी है, उसको एक्सप्रेस भी उसी वे में करते हैं। आगे हमारे पास इसके बहुत अच्छे एग्जाम्पल है। और जो थर्ड है to use achieve special effect. हाँ, जो क्यों यूज होता है, इसका क्या काम है इसका पोएम में और प्रोज में, कुछ स्पेशल इफेक्ट लाने के लिए ये चीज़ यूज की जाती है। और लास्ट है हमारे पास समटाइम कॉल्ड इकोइज्म। इसको इकोइज्म भी बोलते हैं। इकोइज्म इसलिए, इकोइज्म मीन्स इको होती है गूंज, किसी साउंड की गूंज, और इकोइज्म मीन्स जो चीज़ की स्टडी करता है, जो चीज़ के बारे में बताता है। तो इकोइज्म इसलिए बोलते हैं क्योंकि इसमें ऐसी साउंड जैसी हम सुनते हैं उसको उसी तरह एक्सप्रेस करते हैं, उसी तरह नोट करते हैं, उसी तरह उसको लिखते हैं। तो आइए हमारे पास इसके कुछ बहुत ही अच्छे एग्जाम्पल्स हैं जिससे आपका जो ये टर्म है ओनोमेटोपोया बिल्कुल क्लियर हो जाएगा, ठीक है। तो हमारे पास जो कुछ एग्जाम्पल्स है इसके वो है hiss, buzz, zoom, rattle, sip, sip and crow. दोस्तों इसको आप ध्यान से सुनिएगा और इन सब एग्जाम्पल से आपका जो ये टर्म है बिल्कुल कभी आप इसको भूल नहीं पाओगे। और हमेशा जब भी आपको आइडेंटिफाई करना होगा या कहीं भी इसके बारे में आपको जाना होगा तो आपके दिमाग में ये चीज़ आ जाएगी, ठीक है। तो जो हिस है, हिस है, हिस होती है एक साउंड की, सॉरी जो स्नेक होता है, सांप होता है, उसकी साउंड होती है, उसको हिस बोलते हैं। क्योंकि जब वो साउंड निकालता है तो कुछ साउंड इस तरह आती है, जैसे ऐसे ऐसे कुछ साउंड आती है। और बज क्या होती है, बज जो मधुमक्खी होगी या फ्लाई होगी उनकी साउंड को बज बोलते हैं। और जूम भी जैसे हम सुनते हैं इसको भी इसी तरह लिखते हैं। रेटल क्या है, रेटल भी एक साउंड होती है, जिस तरह ये सुनी जाती है उसी तरह उसको लिखा भी जाता है। सिप क्या है, सिप होता है जैसे हम कुछ पीते हैं, आराम आराम से पीते हैं, जैसे चाय पीते हैं, तो जब आप चाय पिएंगे तो उसकी कुछ साउंड आएगी, तो उसको हम उसी तरह लिखते हैं, जैसे सुनते हैं वैसे ही लिखते हैं, एज it उसे उस तरह लिखते हैं। अब यहाँ पे जैसे क्रा है, जब कोई क्रो होता, कौवा होता है, ठीक है, अपनी आवाज़ निकालता है, तो उसको हम लिखते भी उसी तरह है, ठीक है। उसके लिए कुछ स्पेशल हमारे पास वर्ड नहीं है वही कि जो कोए की, कौवे की आवाज़ कैसी होती है उसके लिए हम कुछ स्पेशल लिख दें, उसको हम उस तरह ही करते हैं। सेम हियर, जहाँ पे बज है और हिस है, इन चीज़ों को जैसे हम सुनते हैं उसी तरह लिखते हैं। तो ये कुछ था ओनोमेटोपिया के बारे में, जिससे मैं उम्मीद करता हूँ कि काफ़ी आपका क्लियर हो गया होगा ये टर्म। तो आइए आगे थोड़ा इसके एग्जाम्पल, एग्जाम्पल के बारे में बात करते हैं हम। Two lines of Alfred Lord Tennyson, come down O maid, come down O maid 1847 में। ये जो दो लाइनें ली है ये अल्फ्रेड लॉर्ड टेनिसन की पोएम से ली है, ठीक है। कम डाउन ओ मेड जो पब्लिश हुई थी 1847 में, ठीक है। तो जो ये लाइनें हैं ये बहुत अच्छा खासा एग्जाम्पल है ओनोमेटोपिया का, ठीक है। हो सके इस तरह नहीं आए, किसी अलग वे में आए, लेकिन आपने ध्यान रखना है कि ओनोमेटोपिया को हमने किस तरह, how we have to identify this term from any line and any poem. The moan of doves in immemorial elms. तो इमेमोरियल क्या होता है, याद रखना किसी चीज़ को, और elms any kind of tree, एक पेड़ होता है elms. And murmuring of innumerable bees, murmuring होती है एक ऐसी आवाज़, एक कुछ ऐसी मरमराहट जिसको बोलते हैं ना, of innumerable bees. Innumerable means जिसको हम काउंट नहीं कर सकते हैं, जो बहुत ज़्यादा हो सकती है। मीरड, आप मीरड यूज़ कर सकते हैं, अननमरेबल यूज़ कर सकते हैं, इननमरेबल यूज़ कर सकते हैं। बीज, बीज मीन्स मधुमक्खी। तो जो यहाँ पे जो मरमर है, एक मरमर होती है, एक आप समझ रहे होगे, ठीक है। तो यहाँ पे यूज हुआ है जो मरमर वर्ड है वो बीज के लिए, क्योंकि जब बहुत सारी मधुमक्खियाँ इकट्ठी हो गई, ठीक है, तो उनकी एक दूसरे से जब एक आवाज़ आएगी तो उसे मरमर के रूप में यहाँ पे दिखाया गया है, ठीक है। तो जो उस आवाज़ को हम एक्सप्रेस करेंगे, लिखेंगे, तो उसको उसी तरह हम लिखेंगे, उसके लिए कोई हमारे पास स्पेशल वर्ड नहीं होगा, ठीक है। तो आइए आगे हमारे पास क्या है, अलेक्जेंडर पोप। अलेक्जेंडर पोप क्या बोलते हैं इसके बारे में, तो ये भी कुछ जान लेते हैं।
Alexander Pope recommended such extended verbal mimicry in his essay on criticism. जी हाँ, Alexander Pope recommended such extended verbal mimicry in his essay on criticism जो पब्लिश हुआ था 1711 में। ठीक है, he says that, क्या कहता है तो सुन लीजिएगा, the sound should seem an echo of the sense. जो साउंड है वो कैसी लगनी चाहिए, एको ऑफ द सेंस। तो बहुत ही अच्छी लाइन है और हो सकता है कि कहीं आपको आगे ये चीज़ मिले और या कहीं एग्ज़ाम में मिले, तो मैं उम्मीद करता हूँ कि आपको ये चीज़ काफ़ी समझ आई होगी। तो इस वीडियो में दोस्तों फ़िलहाल इतना ही, और मिलती है एक दूसरे वीडियो में। Bye, take care.